जब आप सुनते हैं Passport या वीजा जैसे शब्द तो आपके मन में सबसे पहले क्या आता है? कहीं घूमना, कहीं जाना, किसी दूसरे देश की सैर करना। अगर ये सब ख्याल आपको आते हैं तो अब आप ये भी समझ रहे होंगे कि Passport आपके लिए या फिर वीज़ा जरूरी क्यों है। आज इस खबर में बात होगी Passport के बारे में, क्योंकि सरकार ने Passport को लेकर एक बड़ा फैसला किया है। ये फैसला क्या है, ये हम आपको बताने वाले हैं। नमस्कार, मैं अजीत और आप देख रहे हैं भारत तक। सरकार ने Passport बनाने की प्रक्रिया को आसान करते हुए Passport को DigiLocker से जोड़ दिया है। अब Passport की जो सेवा है वो DigiLocker से जोड़ दी जाएगी, जिसके बाद इसको बनाना और भी आसान हो जाएगा। अब इसमें जो आपको कागजी दस्तावेज थे आप उससे आसानी से बच पाएंगे। क्या है ये पूरी खबर, आइए देखते हैं। इसके जरिए Passport के लिए आवेदन करने वाले DigiLocker के माध्यम से अपने दस्तावेजों को जमा करा सकेंगे। यानी कि जो किचकिच अब आप पन्नों में उलझकर रह जाते थे उससे आपको आज़ादी मिलेगी। DigiLocker से एक फायदा पर्यावरण को भी होगा कि पेपर वर्क में काफ़ी कमी देखने को मिलेगी। मोदी सरकार ने इसके द्वारा Passport को DigiLocker में एक दस्तावेज के तौर पर भी शामिल करने पर विचार कर रही है। इसके जरिए Passport को खोने और दोबारा जारी करने की स्थिति में काफ़ी आसानी होगी। सरकार इस पहल में एक और नई सेवा ई Passport भी शुरू करने का विचार कर रही है, ताकि Passport की सुरक्षा को और बढ़ाया जा सके और इसकी जो सुरक्षा है वो सुनिश्चित की जा सके। अब आपको ये लग रहा होगा कि आखिर ये DigiLocker है क्या, जिसको लेकर सरकार अब इतना मुखर है और ये कह रही है कि Passport को भी इससे जोड़ा जाएगा और बाद में Passport को भी एक DigiLocker दस्तावेज के तौर पर शामिल कर दिया जाएगा। दरअसल DigiLocker एक तरह का लॉकर है जहां पर आप अपने सभी जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, वो आपका Passport हो, सर्टिफिकेट हो, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट हो, वो तमाम जरूरी दस्तावेज जो हैं आप वहां पर जमा कर सकते हैं। वहां पर इसकी ई कॉपी जमा होती है जो कि बिल्कुल आपके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनके बराबर की इसकी जो मान्यता होती है। और ये जो लॉकर है ये सरकार ने इंट्रोड्यूस किया है ताकि लोग जो कागजी कार्रवाइयों में या फिर कागज इकट्ठा करते हैं उससे उनको निजात मिल सके। इसे साल दो हज़ार पंद्रह में जुलाई महीने में लॉन्च किया गया था। इसमें यूज़र को एक जी बी का स्पेस मिलता है ताकि वो अपने डॉक्यूमेंट्स को आसानी से वहां पर रख सके। ये काफ़ी सुरक्षित जरिया है अपने ज़रूरी दस्तावेजों की सुरक्षा के लिए। साथ ही साथ ये जो DigiLocker है इसको आधार कार्ड से लिंक किया जाता है। इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये डॉक्यूमेंट्स को फिजिकली कहीं भी ले जाने के झंझट को खत्म करता है। साथ ही आप इलेक्ट्रॉनिक तरीके से अपने दस्तावेजों को किसी के भी साथ बड़ी सरलता से शेयर कर सकेंगे। इसमें आपको डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए सबसे पहले उसे स्कैन करना होगा या फिर उसकी फोटो क्लिक करनी होगी। इसके बाद आप इसे सेव कर सकते हैं और इस डॉक्यूमेंट के बारे में आपको डिटेल डिस्क्रिप्शन भी यहाँ पर लिखना होगा कि आखिर ये डॉक्यूमेंट है किस चीज़ का और क्या क्या ये कंटेन करता है अपने अंदर।
लेकिन आपको DigiLocker में जाने से पहले आपको ये जानना होगा कि आखिर हम यहाँ पर अकाउंट बनाएं कैसे, ताकि आप अपने डॉक्यूमेंट्स उसमें जाकर सेव कर सकें। तो सबसे पहले आपको digital locker dot G O V dot in website पर जाकर अपना फ़ोन नंबर और आधार कार्ड नंबर रजिस्टर्ड करना होगा। इसके बाद आप साइन अप पर क्लिक करें, अपना पूरा नाम, जन्मतिथि, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल I D और पासवर्ड डालें। इसके बाद आपको यूजर नेम और पासवर्ड क्रिएट करने को कहा जाएगा और आप करेंगे तब आपका अकाउंट जो है वो बन जाएगा। जब आप इस अकाउंट को बना लेते हैं, इसके बाद DigiLocker में लॉगिन करने के बाद आपके पर्सनल अकाउंट में दो सेक्शन दिखाई देंगे। इसमें पहला सेक्शन होगा अलग अलग एजेंसियों द्वारा जारी किए गए सर्टिफिकेट, दूसरा होगा आपके द्वारा अपलोड किए गए सर्टिफिकेट्स और उनका डिटेल्ड विवरण। इसके अलावा आपको शेयर और ई साइन का भी यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए विकल्प दिए होंगे जिनका सही चुनाव आपको करना होगा। अपलोड करने के लिए माई सर्टिफिकेट पर क्लिक करें और इसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करके अपने सर्टिफिकेट को चुन लें। इसके बाद मांगी गई जानकारी भरें। इस तरह से आप अपने डॉक्यूमेंट्स को digital locker में अपलोड कर सकेंगे। ये तो थी Passport की बात कि आप अपने Passport को DigiLocker से अब जोड़ सकते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि भारत का Passport कितना पावरफुल है? ये सवाल हम सबके जहन में है कि आखिर Passport पावरफुल होता क्या है और अगर इसके होने से हमको आपको क्या फायदा मिलता है। दरअसल दो हज़ार इक्कीस में जो रैंकिंग आई है Passport की, उसके हिसाब से ही भारत का Passport पचासीवें नंबर पर है, यानी पचासी नंबर पर ये है। और इसको सिर्फ अंठावन देशों में, यानी भारत के जो नागरिक हैं उनको अंठावन देशों में ऑन अराइवल वीजा का एक्सेस है। यानी कि आपका Passport जितना मजबूत होगा उतने देशों में आपको जाने में ज़्यादा आसानी होगी। यानी जो जिस वीज़ा की बात करते हैं, दरअसल वीज़ा भी बताएंगे कि वीज़ा क्या है, लेकिन Passport मजबूत होने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपको किसी भी देश के लिए जब आप वीज़ा अप्लाई करेंगे तो आपको ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी। इस पूरी कतार में सबसे ऊपर जो Passport है वो है जापान का Passport, जिसे एक सौ इक्यानवे देशों में आसानी से आने जाने की अनुमति है। यानी कि जापान के नागरिक कहीं भी आराम से आ जा सकेंगे, उन्हें किसी भी तरह की रोक टोक कोई दूसरी सरकार या फिर वीज़ा देने में कोई सरकार नहीं करेगी। देखिए, वीज़ा जो होता है वो किसी भी दूसरी जहां पे हम जा रहे हैं वहां की सरकार द्वारा दिया गया परमिट होता है कि हमें वो अपने देश में आने की, घूमने की इजाज़त देता है। और Passport जो होता है वो आपकी पहचान होती है जब आप देश से बाहर जाते हैं, तो ये आपकी पहचान होती है कि आप रिपब्लिक ऑफ India के नागरिक हैं यहाँ और यहाँ से आप जहाँ भी जा रहे हैं तो वो आपको एक आइडेंटिटी कार्ड की तरह होता है जब आप बाहर जाते हैं। तो Passport में भी तीन कैटेगरियां होती हैं, एक पर्सनल होता है, एक सर्विस के लिए होता है और एक डिप्लोमेटिक के लिए होता है। जो पर्सनल वाले होते हैं उन पर पी लिखा होता है, सर्विस उनके लिए होता है जो लगातार काम से कभी कभी बाहर जाए अगर जाते हैं तो उनके लिए हम सर्विस Passport का ऑप्शन है। लेकिन जो लोग डिप्लोमेटिक, जो भी हमारे एम्बेसडर्स हैं, वो लगातार विदेशों के दौरे पर रहते हैं, उनके लिए एक अलग कैटेगरी है जिनका नाम है डिप्लोमेटिक कैटेगरी का Passport है वो, जो कि उस, उसका रंग भी अलग होता है और ये आम Passport से दिखने में भी थोड़ा सा अलग होता है।